सात घंटे। अब हिंदुस्तान नहीं झुकेगा।
हारते बहुत हैं यार ये लोग।
इस बार उनकी हार।
तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल Av box office में एक बार फिर से। जी हां दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं फिल्म bell bottom के टू डेज के box office Collection के बारे में, जिसके अंदर दोस्तों हम आपको बताएंगे कि ये फिल्म अपने दो दिनों में कितने करोड़ का रियल कलेक्शन कर चुकी है। दोस्तों हम आपको फेक कलेक्शन भी बता सकते थे, पर हम नहीं चाहते कि आपको झूठ बोलकर अंधेरे में रखा जाए और आप हमारे साथ लंबे समय तक जुड़े रहें। तो चलिए दोस्तों, हम आपको बताएंगे इस फिल्म के टू डेज के original two days box office collection के बारे में, और दोस्तों आपको बताएंगे कि ये फिल्म कहाँ कहाँ पर रिलीज करी गई है और फिल्म के शोज की कैसी ऑक्यूपेंसी देखने के लिए मिल रही है। तो चलिए दोस्तों, अगर आप Akshay Kumar सर के एक बहुत बड़े फैन हैं तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। चलिए दोस्तों, हम बढ़ते हैं हमारी अपडेट की तरफ। वेल फ्रेंड, रंजीत एम तिवारी के डायरेक्शन में बनने वाली बेहतरीन फिल्म एक रियल स्टोरी पे बेस्ड है, जिसके अंदर आपको Akshay Kumar, लारा दत्ता, Vaani Kapoor और हुमा कुरैशी जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आ जाएंगे। अब दोस्तों, अगर हम आपको बताएं कि यह फिल्म हम सबके बीच में कौन कौन से शहरों में रिलीज करी गई है, तो दोस्तों यह फिल्म हम सबके बीच में अहमदाबाद, बेंगलुरु, हैदराबाद, कोलकाता, सूरत, चंडीगढ़, लखनऊ और भोपाल जैसे बड़े शहरों में रिलीज करी गई है। और दोस्तों यह फिल्म कहां पर रिलीज नहीं करी गई है, तो दोस्तों यह फिल्म हमके बीच में चेन्नई, मुंबई और पुणे जैसे बड़े शहरों में रिलीज नहीं करी गई है, क्योंकि दोस्तों वहां पर लगा है लॉकडाउन और दोस्तों वहां के थिएटर्स अभी तक नहीं खुले हैं, जिसकी वजह से दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शन काफ़ी ज़्यादा ड्रॉप देखने के लिए मिल रहे हैं। अब दोस्तों हम आपको बताते हैं फिल्म के मॉर्निंग की, आफ्टरनून की और इवनिंग के शोज की ऑक्यूपेंसी। तो दोस्तों इस फिल्म के मॉर्निंग के शोज की ऑक्यूपेंसी है अट्ठारह प्रतिशत की, वहीं पे आफ्टरनून के शोज की ऑक्यूपेंसी है उन्नीस प्रतिशत की और दोस्तों इवनिंग के शोज की ऑक्यूपेंसी है तेईस प्रतिशत की। पर दोस्तों अभी तक इस फिल्म के नाइट के शोज की ऑक्यूपेंसी निकल के नहीं आई है। अब दोस्तों बढ़ते हैं कि फिल्म को हम सबके बीच में कितनी स्क्रीनों पर रिलीज करा गया है। तो दोस्तों इस फिल्म को हम सबके बीच में पच्चीस सौ स्क्रीनों पर रिलीज करा गया है और दोस्तों फिल्म का बजट एक सौ दस करोड़ रुपए रखा गया है, जो कि काफी अच्छी रकम है। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं सीधे सीधे फिल्म के कलेक्शन की। तो दोस्तों फिल्म को हम सबके बीच में फ़र्स्ट डे कलेक्शन देखने के लिए मिला दो करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए का, और दोस्तों यह फिल्म अपने दूसरे दिन दो करोड़ पैंतालीस लाख रुपए का ही कारोबार कर पाई। यानी कि दोस्तों जहां पर फिल्म का बजट है एक सौ दस करोड़ रुपए और ये दोस्तों अपने दो दिनों में पांच करोड़ का आंकड़ा ही पार कर पाई है। इसका मतलब दोस्तों ये कहना गलत नहीं होगा कि फिल्म हम सबके बीच में लाइफ टाइम कलेक्शन तीस से पैंतीस करोड़ ही कर पाएगी। वैसे दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कि जहां पर Akshay Kumar सर ने अपना दिल बता करके bell bottom फिल्म को रिलीज करा है, वहां पर दोस्तों आने वाले समय में और भी फिल्में रिलीज हो पाएगी या फिर नहीं। जय हिंद, वंदे मातरम।